अर्दू का पेज नमबर 49 जिसके बैली में एक नुक्ता होता है जीम जीम बैली में तीन नुक्ते चे जिसके बैली में उसके उपर कोई नुक्ता नहीं है हे जिसके उपर एक नुक्ता हे अब आपने इसको सॉल्ब करना है नीचे से उपर जाना है तो राइट साइड पर जाना है और नाइन तक लेकर आना है लाइन से नीचे इसको राउंड करना है राउंड करते करते लाइन से उपर जीम के बैली में एक नुक्ता दौर से उपर इधर राइट साइड पे फिर लाइन तक आए लाइन से नीचे आके इसको बैली बनाया और लाइन से उपर थोड़ा सा जीम के बैली में एक नुक्ता जीम चे इस दौर से उपर इधर आए लाइन तक आए, लाइन से नीचे आके बैली बनाया और ये लाइन से उपर डाइन चे के बैली में तीन नुकते चे नीचे से उपर जाना है, इधर आए लाइन तक आए, लाइन से नीचे आके बैली बनाया पर लाइन तक चे चे के बैली में तीन नुकते हे डौट से उपर इधर गए लाइन तक आए लाइन से नीचे बैली बनाया लाइन से उपर डौट तक हे इसका कोई नुकता नहीं है हे डौट से उपर गए इस डौट तक आए लाइन तक आए लाइन से नीचे बैली बनाया लाइन से उपर डॉर तक हे, कोई नुक्ता नहीं है इसका हे डॉर से उपर गए इधर लाइन तक आए डॉर तक आए, डॉर से इधर लाइन तक और लाइन से नीचे बैली बनाया पर एक नुक्ता हे dot से उपर इधर गए यहाँ line तक आए line से नीचे round बनाया round बनाते बनाते line से उपर गए इस dot तक और उपर एक नुक्ता khe jim che khe khe next है mlah अलिफ से लेके खे तक की आपने इम्रा करनी है मामा आपको लिखवाएंगी बीच बीच में से सारी अलिफ से लेके खे तक ठीक है अब आपने इसको बहुत अच्छी से राइटिंग में सॉल्ट करना है अल्ला हाफिज